शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 23 सितंबर दिन शुक्रवार, अश्विन माह Krishna पक्ष त्रयोदशी तिथि यानी कि प्रदोष का दिन। प्रदोष का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है। माना जाता है प्रदोष के दिन प्रदोष काल में भगवान शिव माँ पार्वती के संग प्रदोष काल में धरती पर भ्रमण करते हैं और अपने भक्तों की सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर सभी कष्टों को हर लेते हैं। तो ऐसे में यदि आपकी भी कोई मनोकामना है या फिर आपके घर में कोई परेशानी तकलीफ पैदा हो गई है तो ऐसी परिस्थिति में आप इस एक उपाय को अवश्य ही करिएगा। क्या करना है आपको? इस उपाय को आपको प्रदोष काल में ही करना है। आपको 5 स्वास्तिक बनाने हैं। आपको 5 स्वास्तिक आपको कुमकुम से बनाने हैं। तो कहाँ कहाँ बनाने हैं आपको? सबसे पहला जो स्वास्तिक बनाएंगे आप अपने घर के मंदिर में, अपने इष्ट के समक्ष आप मंदिर पर भी बना सकते हैं या फिर पूजन की थाली में आप स्वास्तिक को बना लें। दूसरा स्वास्तिक आपको अपनी रसोई घर में बनाना है क्योंकि वहाँ पर माँ अन्नपूर्णा का वास होता है। दक्षिण दिशा की दीवार को छोड़कर बाकी तीनों दिशाओं में आप कहीं भी बना सकते हैं। तीसरा स्वास्तिक आपको अपने मुख्य द्वार के बीचों बीच बनाना है और चौथा स्वास्तिक आपको अपने मुख्य द्वार के दोनों तरफ, वह एक ही स्वास्तिक गिना जाएगा, दोनों तरफ आप शुभ लाभ लिखते हैं वैसे ही दोनों तरफ आपको स्वास्तिक बनाना है। और पांचवा और अंतिम स्वास्तिक आपको भगवान शिव के मंदिर में बनाना है। जो मंदिर में शिवलिंग के पास छोटी सी एक चौखट सी बनी होती है, वहां पर आप स्वास्तिक बनाएं। उस पर एक घी का दिया आप अवश्य ही जलाएं। आटे का भी दिया बना सकते हैं या मिट्टी का भी ले सकते हैं। स्वास्तिक बना दें, फिर उस पर दिया रखें और Shree shivay namastubhayam मंत्र का सच्चे मन से उच्चारण करें। आपकी कामना अवश्य ही पूर्ण होगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दर्शकों।